हेलो फ्रेंट्स, आप वरुन, वेल्कम यू टो वियार के एक्सपेरिमेंट्स आज हम अन्बॉक्स करेंगे मेवी रोम स्पीकर मैंने एक बात नोटिस करिया है कि आप वीडियो को देखते हैं लाइक करते हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते हैं इसके सामने लिखाव है स्मॉल साइज बिक साउं यहां मारे मीवी रोम स्पीकर की पिचर भी बनी भी है यहां कुछ डीटेल्स लिखी भी हैं आप पाॉस करके देख सकते हैं यह फाइब वोल्ड पीक आउटपुट देता है पाइब वाट इसके साइड में कुछ टेक्चर दिया हुआ है मीवी और रोम ग्रेय और पिंक लगा इस साइड भी दिया हुआ है और यह कापी अच्छा लग रहे पीछे की साइड इसके स्पैसिफिकेशन लिखी भी है जैसे क्रिस्टल क्लियर साउंड प्रेमियम बिल्ट ट्रू वायर्ले स्टीडियो यह ब्लूटूस चे अनेक्ट हो सकता है प्ले इन और यह वाटरप्रूफ है आईपी एक्स सिक्स्टी सेवन और यह पोर्टेवल है वारिंटी अभील हो जाएगी इसका प्राइज 2999 है बड़ हमको यह 899 का मिला है अब इसको अन्बॉक्स कर लेते हैं एंड तक देखने पर आपको एक सब्स्राइज मिलेगा इसकी जो बैक्टरी दी भी है वो 800 mAh की है तो चलिये अब अपना बोक्स खोल के देखते हैं इसका जैसी हम बोक्स कोलते हैं हमको एक सामने पिंग लगा एक कार्ड मिलता है यह इसका वारिंटी कार्ड एवन एयर का इसकी पिंग हमको वाट्साप पर भेजनी पड़ेगी तो हमारी वारिंटी अवेल हो जाईगी इसके पीछे कुछ नहीं है यह रहा हमारा स्पीकर इसको साइड में रखते हैं अब देखते हैं बॉक्स के अंदर हमको क्या-क्या मिलते हैं हमको एक यूएस्बी चार्जर मिलता है इसका जो ग्रे कलरका है और इसकी लेंध मतलब 10 इंच तक है इसकी एक आउक्स केबल मिलते है ग्रे कलरकी यह यूजर मानुवल यहां पर लिखा है आई-पी-67 वाटर्पूफ है कि कुछ और फीचर हैं इसके हैं आप इसको पॉस करके देख सकते हैं अब आते हैं हमारे स्पीकर पर यह हमारा स्पीकर है इसकी बिल्ड कॉलिटी बहुत अच्छी दिया है जो उपर दिया है जो यह स्पीकर को क्लॉस है यह अच्छा दिया है यह हमारे पास वाटर्पूफ है इसलिए यह साइड में हमको एक स्लोट मिलता है जिसके अंदर हमको चार्जिंग के पोर्ट दिखता है और 3.55 mm का अउडियो चैक मिलता है इसके पीछे की साइड पर हमको मेवी लिख रहा है इसके अंदर बैक्टरी कैपासिटी 800 mAh कि है इसका मतलब हमको यह 7R तक चलती है सेविंटी परसेंट वॉल्यूम पर यहां पर कुछ बटन दिये हैं प्ले पॉज वॉल्यूम अप डाउन स्विच ऑन और हमें एक स्ट्राप भी मिलता है जिसको हम इसको कैरी कर सकते हैं अब इसको अन करके हम पेयर करते हैं इसकी साउंड कॉलिटी मैं अपनी तरफ से कह सकता हूं कि यह बहुत बहुत अची है इसके साइस के हिसाप से और हमें इसकी कॉस्ट के हिसाप से और यह गोगल हों जैसे लगता है कभी तभी यहां पर एक ब्लू एलेडी ब्लिंग को रही थी जब पेयर हो जाता है तो ब्लू एलेडी ब्लिंग को ना बंदो जाती है अब इसकी सांड कॉलिटी देख ली जया अब आप वीडियो हमारे चानल को सब्सक्राइब करते हैं और ऐसी वीडियो के लिए और बेल आइकन को भी दबा देची यह हमारे कुछ स्नाप शॉट्स हैं आप इसको एक बार देख लिए थी मैं सोच रहा था गिववे करूँ कुछ लेगिन मेरे पास अभी एक इसको मैं गिववे के लिए सोच रहा हूं तो मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा गिववे के लिए उसके लिए लाइक कर जीजिए